नमस्कार। प्रस्तुत है मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई एक कहानी, अंधेर। नागपंचमी आई। साठे के जिंदादिल नौजवानों ने रंग बिरंगे जांघिए बनवाए। अखाड़े में ढोल की मर्दाना सदाएँ गूंजने लगी। आसपास के पहलवान इकट्ठा हुए और अखाड़े पर तंबोलियों ने अपनी दुकानें सजाई, क्योंकि आज कुश्ती और दोस्ताना मुकाबले का दिन है। औरतों ने गोबर से अपने आँगन लीपे और गाती बजाती कटोरों में दूध और चावल लिए नाग पूजने चली। साठे और पाठे दो लगे हुए मौजे थे, दोनों गंगा के किनारे। खेती में ज़्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ती थी, इसलिए आपस में फौजदारियाँ खूब होती थी। आदिकाल से ही उनके बीच होड़ चली आती थी। साठे वालों को यह घमंड था कि उन्होंने पाठे वालों को कभी सिर न उठाने दिया। उसी तरह पाठे वाले अपने प्रतिद्वंद्वियों को नीचा दिखाना ही ज़िंदगी का सबसे बड़ा काम समझते थे। उनका इतिहास विजयों की कहानियों से भरा हुआ था। पाठे के चरवाहे यह गीत गाते हुए चलते थे। साठे वाले कायर सगरे, पाठे वाले हैं सरदार। और साठे के धोबी गाते, साठे वाले साठ हाथ के, जिनके हाथ सदा तलवार, उन लोगन के जन्म नसाए, जिन पाठे मान लीन अवतार। गरज आपसी होड़ का यह जोश बच्चों में माँ के दूध के साथ दाखिल होता था और उसके प्रदर्शन का सबसे अच्छा और ऐतिहासिक मौका यही नाग पंचमी का दिन था। इस दिन के लिए साल भर से तैयारियाँ होती थीं। आज उनमें मार्के की कुश्ती होने वाली थी। साठे को गोपाल पर नाज था, पाठे को बलदेव पर गर्व। दोनों सूरमा अपने अपने फरीक की दुआएँ और आरजुएँ लिए अखाड़े में उतरे। तमाशाइयों पर चुंबक का सा असर हुआ। मौजे के चौकीदारों ने लठ और डंडों का जमघट और अंगारों की तरह लाल आँखें देखी। इधर अखाड़े में दांव पेच होते रहे। बलदेव उलझता था, गोपाल पैतरे बदलता था। उसे अपनी ताकत पर नाज था, इसे अपने करतब का भरोसा। कुछ देर तक अखाड़े से ताल ठोकने की आवाज़ें आती रहीं। तब यकायक बहुत से आदमी खुशी के मारे नाच उठने लगे। बर्तन और कपड़े, पैसे और बताशे लुटाए जाने लगे। किसी ने अपना पुराना साफा फेंका, किसी ने अपनी बोसीदा टोपी हवा में उड़ा दी। साठे के मनचले जवान अखाड़े में पिल पड़े और गोपाल को गोद में उठा लाए। बलदेव और उनके साथियों ने गोपाल को लहू की आँखों से देखा और दांत पीस कर रह गए।
दस बजे रात का वक्त और सावन का महीना। आसमान पर काली घटाएँ छाई थी। अंधेरे का यह हाल था कि रोशनी का अस्तित्व ही नहीं रहा। कभी कभी बिजली चमकती थी, मगर अंधेरे को और ज़्यादा अंधेरा करने के लिए। मेंढकों की आवाज़ें ज़िंदगी का पता देती थी, वरना चारों तरफ़ मौत सी खामोशी। खामोश, डरावने और गंभीर साठे के झोपड़े और मकान इस अंधेरे में बहुत गौर से देखने पर काली काले भेड़ों की तरह नज़र आते थे। न बच्चे रोते थे, न औरतें गाती थीं। पवित्रात्मा बूढ़े राम नाम न जपते थे। मगर आबादी से बहुत दूर कई पुरशोर नालों और ढाक के जंगलों से गुजरकर ज्वार और बाजरे के खेत थे और उनकी मेढ़ों पर साठे के किसान जगह जगह मड़ैया डाले खेतों की रखवाली कर रहे थे। तले ज़मीन, ऊपर अंधेरा, मीलों तक सन्नाटा छाया हुआ। कहीं जंगली सुअर के गोल, कहीं नील गायों के रेवड़। चिलम के सिवाय और कोई साथी नहीं, आग के सिवाय और कोई मददगार नहीं। जरा खटका हुआ कि चौंक पड़े। अंधेरा भय का दूसरा नाम है। जब मिट्टी का ढेर, एक ठूठा पेड़ और एक घास का ढेर भी जानदार चीज़ें बन जाती हैं। अंधेरा उनमें जान डाल देता है, लेकिन यह मज़बूत हाथों वाले, मज़बूत जिगर वाले, मज़बूत इरादे वाले किसान हैं कि यह सब सख्तियाँ झेलते हैं, ताकि अपने से ज़्यादा भाग्यशाली भाइयों के भोग विलास का सामान तैयार कर सकें। इन्हीं रखवालों में आज का हीरो साठे का गौरव गोपाल भी है, जो अपनी मड़ैया में बैठा हुआ है और नींद को भगाने के लिए धीमे सुरों में यह गीत गा रहा है। मैं तो तो से नैना लगाए पछताए रे। अचानक उसे किसी के पांवों की आहट मालूम हुई। जैसे हिरण कुत्तों की आवाज़ को कान लगाकर सुनता है, उसी तरह गोपाल ने भी कान लगाकर सुना। नींद की अंघाई दूर हो गई। लठ कंधे पर रखा और मड़ैया से बाहर निकल आया। चारों तरफ़ कालीमा छाई हुई थी और हल्की हल्की बूंदें पड़ रही थी। वह बाहर निकला ही था कि उसके सिर पर लाठी का भरपूर हाथ पड़ा। वह ज्यों का त्यों गिरा और रात भर वहीं बेसुध पड़ा रहा। मालूम नहीं उस पर कितनी चोटें पड़ी। हमला करने वालों ने तो अपनी समझ में उसका काम तमाम कर डाला था, लेकिन ज़िंदगी बाकी थी। यह पाठे के गैरतमंद लोग थे, जिन्होंने अंधेरे की आड़ में अपनी हार का बदला लिया था।
गोपाल जाति का अहिर था, न पढ़ा न लिखा, बिल्कुल अक्खड़। दिमाग रोशन ही नहीं हुआ तो शरीर का दीपक क्यों घुलता? पूरे छह फुट का कद, गठा हुआ बदन, ललकार कर गाता तो सुनने वाले मील भर बैठे हुए उसकी तानों का मजा लेते। गाने बजाने का आशिक, होली के दिनों में महीने भर तक गाता, सावन में मल्हार और भजन तो रोज का शगल था। निडर ऐसा कि भूत और पिशाच के अस्तित्व पर उसे विद्वानों के जैसे संदेह था। लेकिन जिस तरह शेर और चीते भी लाल लपटों से डरते हैं, उसी तरह लाल पगड़ी से उसकी रूह असाधारण रूप से भयभीत होती थी। लेकिन उसका उस पर कुछ बस न था। सिपाही की वह डरावनी तस्वीर जो बचपन में उसके दिल पर खींची गई थी, पत्थर की लकीर बन गई थी। शरारतें गई, बचपन गया, मिठाई की भूख गई, लेकिन सिपाही की तस्वीर अभी तक कायम थी। आज उसके दरवाजे पर लाल पगड़ी वालों की एक फौज जमा थी। लेकिन गोपाल जख्मों से चूर, दर्द से बेचैन होने पर भी अपने मकान के अंधेरे कोने में छिपा हुआ बैठा था। नंबरदार और मुखिया, पटवारी और चौकीदार रौब खाए हुए ढंग से खड़े दारोगा की खुशामद कर रहे थे। कहीं अहिर की फरियाद सुनाई देती थी, कहीं मोदी का रोना धोना, कहीं तेली की चीख पुकार। कलवार खड़ा अपनी किस्मत को रो रहा था। फोहश और गंदी बातों का गर्म बाजारी था। दारोगा जी निहायत कारगुजार अफसर थे, गालियों में बातें करते थे। सुबह को चारपाई से उठते ही गालियों का वजीफा पढ़ते थे। मेहतर ने आकर फरियाद की कि हुजूर अंडे नहीं हैं। दारोगा जी हंटर लेकर दौड़े और उस गरीब का भुरकस निकाल दिया। सारे गांव में हलचल पड़ी हुई थी। कांस्टेबल और चौकीदार रास्तों पर यूं अकड़ते चलते थे कि गोया अपनी ससुराल में आए हों। जब गांव के सारे आदमी आ गए तो वारदात हुई और कमबख्त गोपाल ने रपट तक न की। मुखिया साहब बेत की तरह कांपते हुए बोले, हुजूर अब की माफ़ी दे दी जाए। दारोगा ने गजबनाक निगाहों से उसकी तरफ देखकर कहा, यह इसकी शरारत है। दुनिया जानती है कि जुर्म को छुपाना जुर्म के बराबर है। मैं इस बदमाश को मज़ा चखा दूंगा। वह अपनी ताकत के जोश में भूला हुआ है और कोई बात नहीं। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। मुखिया साहब ने सिर झुकाकर कहा, हुजूर अब की माफ़ी दे दी जाए। दारोगा की त्योरियां चढ़ गई और झुंझला कर बोले, अरे हुजूर के बच्चे, कुछ सठिया तो नहीं गया है? अगर इसी तरह माफ़ी दे देनी होती तो मुझे क्या कुत्ते ने काटा था कि यहाँ तक दौड़ कर आता? न कोई मामला न मामले की बात, बस माफ़ी की रट लगा रखी है। मुझे ज़्यादा फुर्सत नहीं है, नमाज पढ़ता हूँ, तब तक तुम अपना सलाह मशवरा कर लो और मुझे हंसी खुशी रुखसत करो, वरना गौस खां को जानते हो, उसका मारा पानी भी नहीं मांगता।
दारोगा तकवे और तहारत के बड़े पाबंद थे। पांचों वक्त नमाज पढ़ते और तीसों रोजे रखते थे। ईदों में धूमधाम से कुर्बानियां होती थीं। इससे अच्छे आचरण का आदमी और भला कौन हो सकता था। मुखिया साहब दबे पांव से गुपचुप ढंग से गौरा के पास आकर बोले, यह दरोगा बड़ा काफिर है, पचास से नीचे तो बात ही नहीं करता, अव्वल दर्जे का थानेदार है। मैंने बहुत कहा कि हुजूर गरीब आदमी है, घर में कुछ सुविधा नहीं, मगर वह एक नहीं सुनता। गौरा ने घूंघट में मुंह छिपाकर कहा, दादा उनकी जान बच जाए, किसी तरह की आंच ना आने पाए, रुपये पैसे की कौन सी बात है, इसी दिन के लिए तो कमाया जाता है। गोपाल खाट पर पड़ा सब बातें सुन रहा था। अब उससे सहा न गया। लकड़ी गांठ पर ही टूटती है, जो गुनाह किया ही नहीं वह दबता है, मगर कुचला नहीं जा सकता। वह जोश से उठ बैठा और बोला, पचास रुपए की कौन कहे, मैं पचास कौड़ियां भी न दूंगा। कोई गदर है, मैंने कसूर क्या किया है? मुखिया का चेहरा पीला पड़ गया। बड़प्पन के स्वर में बोले, धीरे बोलो, कहीं सुन ले तो गजब हो जाएगा। लेकिन गोपाल बिफरा हुआ था, अकड़ कर बोला, मैं एक कौड़ी भी न दूंगा, देखें कौन फांसी लगा देता है। गौरा ने बहलाने के स्वर में कहा, अच्छा जब मैं तुमसे रुपये मांगू तो मत देना। यह कहकर गौरा ने, जो इस वक्त लौंडी के बजाय रानी बनी हुई थी, छप्पर के एक कोने में से रुपयों की एक पोटली निकाली और मुखिया जी के हाथ पर रख दी। गोपाल दांत पीस कर उठा, लेकिन मुखिया साहब फौरन से पहले सरक गए। दारोगा जी ने गोपाल की बातें सुन ली थी और दुआ कर रहे थे कि ए खुदा, इस मरदूत के दिल को जरा पलट दे। इतने में मुखिया ने बाहर आकर पच्चीस रुपए की पोटली दिखाई। पच्चीस रास्ते में ही गायब हो गए थे। दारोगा जी ने खुदा का शुक्र किया, दुआ सुनी गई, रुपया जेब में रखा और रसद पहुंचाने वालों की भीड़ को रोते और बिलखते छोड़कर हवा हो गए। मोदी का गला घुट गया, कसाई के गले पर छुरी फिर गई, तेली पिस गया। मुखिया साहब ने गोपाल की गर्दन पर एहसान रखा, गोया रसद के दाम गिरह से दिए। गांव में सुरखरू हो गया, प्रतिष्ठा बढ़ गई। इधर गोपाल ने गौरा की खूब खबर ली। गांव में रात भर यही चर्चा रही। गोपाल बहुत बचा और इसका सेहरा मुखिया के सिर पर था। बड़ी विपत्ति आई थी, वह टल गई। पितरों ने, दीवान हरदौल ने, नीम तले वाली देवी ने, तालाब के किनारे वाली सती ने गोपाल की रक्षा की। यह उन्हीं का प्रताप था। देवी की पूजा होना जरूरी था। सत्यनारायण की कथा भी लाजमी हो गई।
फिर सुबह हुई, लेकिन गोपाल के दरवाजे पर आज लाल पगड़ियों के बजाय लाल साड़ियों का जमघट था। गौरा आज देवी की पूजा करने जाती थी और गाँव की औरतें उसका साथ देने आई थी। उसका घर सौंधी सौंधी मिट्टी की खुशबू से महक रहा था, जो खस और गुलाब से कम मनमोहक न थी। औरतें सुहाने गीत गा रही थी, बच्चे खुश हो होकर दौड़ते थे। देवी के चबूतरे पर उसने मिट्टी का हाथी चढ़ाया, सती की मांग में सिंदूर डाला, दीवान साहब को बताशे और हलवा खिलाया। हनुमान जी को लड्डू से ज़्यादा प्रेम है, उन्हें लड्डू चढ़ाए। तब गाती बजाती घर को आई और सत्यनारायण की कथा की तैयारियाँ होने लगी। मालिन फूल के हार, केले की शाखें और बंदनवारे लाई। कुम्हार नए नए दिए और हांडियाँ दे गया। बारी हरे ढाक के पत्तल और दोने रख कर गया। कहार ने आकर मटकों में पानी भरा। बढ़ई ने आकर गोपाल और गौरा के लिए दो नई नई पीढ़ियाँ बनाई। नाइन ने आँगन लिपा और चौका बनाया। दरवाजे पर बंधनवारें बंध गई। आँगन में केले की शाखें गड़ गई। पंडित जी के लिए सिंहासन सज गया। आपस में कामों की व्यवस्था खुद ब खुद अपने निश्चित दायरे पर चलने लगी। यही व्यवस्था संस्कृति है, जिसने देहात की ज़िंदगी को आडंबर की ओर से उदासीन बना रखा है। लेकिन अफसोस है कि अब ऊंच नीच की बेमतलब और बेहुदा कैदों ने इन आपसी कर्तव्यों को सौहार्द सहयोग के पद से हटाकर उन पर अपमान और नीचता का दाग लगा दिया है। शाम हुई। पंडित मोटे राम जी ने कंधे पर झोली डाली, हाथ में शंख लिया और खड़ाऊ पर खट खट करते गोपाल के घर आ पहुँचे। आँगन में टाट बिछा हुआ था। गाँव के प्रतिष्ठित लोग कथा सुनने के लिए आ बैठे। घंटे बजे शंख फूका गया और कथा शुरू हुई। गोपाल भी गाढ़े की चादर ओढ़े एक दीवार के सहारे एक कोने में बैठा हुआ था। मुखिया, नंबरदार और पटवारी ने मारे हमदर्दी से उससे कहा, सत्यनारायण की महिमा थी कि तुम पर कोई आँच न आई। गोपाल ने अंगड़ाई लेकर कहा, सत्यनारायण की महिमा नहीं, यह अंधेर है। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।